दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 23 जुलाई की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूँ, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप लोग इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। आज का हमारा रिवीजन क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने एनसीआर की तर्ज पर एससीआर गठित किया है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को, और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 में पीएम किसान योजना की राशि कितनी करने की सिफारिश की गई है? पहले क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों 8000, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। इससे पहले ये 6000 थी। क्वेश्चन नंबर टू है, महिला टी ट्वेंटी आई में सर्वाधिक रन बनाने वाली भारतीय खिलाड़ी कौन बनी है? सही आंसर रहेगा स्मृति मंधाना, यानी कि दोस्तों दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है, मनोलो मार्केज को भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम का मुख्य कोच बनाया गया, वह किस देश के हैं? राइट आंसर रहेगा ये दोस्तों स्पेन के हैं, यानी कि A is the right answer. Question number four है, बीसीसीआई ने पेरिस ओलंपिक्स के कैंपेन के लिए कितने रुपए का योगदान दिया है? क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर रहेगा 8.5 करोड़, यानी कि B is the right answer. Question number five है, यूकी भाबरी व अल्बानो ओलिवेट ने मेंस डबल का कौन सा खिताब जीता है? राइट आंसर रहेगा दोस्तों स्विस ओपन, यानी कि A is the right answer. देखिए, अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर PDF ले सकते हैं। एक सौ सत्तर रुपये की PDF है, इसके अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिल जाएंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। और अगर आप लोग पेमेंट बारकोड से करना चाहते हैं तो इसी नंबर पर मैसेज कर देना, आपको बारकोड भी मिल जाएगा।
छठा क्वेश्चन है, किसे हाल ही में टेनिस हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है? क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर रहेगा दोस्तों लिएंडर पेस और विजय अमृतराज को, यानी कि उपरोक्त दोनों रहेंगे दोस्तों। छठे क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में सी ए जी गिरीश चंद्र मुर्मू ने कहा international centre for audit of local governance का उद्घाटन किया है? राइट आंसर रहेगा गुजरात में, यानी कि B is the right answer. Question number eight है, हाल ही में उत्तर प्रदेश को वन ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने के लिए किसने लक्ष्य और प्रयासों पर पुस्तक का विमोचन किया है? सही आंसर रहेगा सुरेश खन्ना, यानी कि C is the right answer. Question number nine है, हाल ही में कौन भारतीय कृषि को डेटा आधारित बनाने के लिए टूल लॉन्च करेगा? क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों गूगल, यानी कि B is the right answer. Question number दस है, हाल ही में P G I M E R Bharat का पहला चिकित्सा संस्थागत संग्रहालय कहाँ स्थापित करेगा? राइट आंसर रहेगा दोस्तों चंडीगढ़, यानी कि B is the right answer. Question number ग्यारह है, हाल ही में सरकार ने विमान के सभी पुर्जों पर कितने प्रतिशत एक समान आईजीएसटी लागू की है? सेशन आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक भी करना दोस्तों, और अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर किया करें। ये वीडियो सुबह साढ़े छः बजे only top study YouTube channel पर रेगुलर आती है। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, ये वीडियो सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। Only top study YouTube channel पर सुबह साढ़े छः बजे ये वीडियो आती है। ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा पाँच परसेंट की, यानी कि C is the right answer. Question number बारह है, हाल ही में किसने लागत वृद्धि और प्रक्षेपण में देरी का हवाला देते हुए अपना चंद्रमा वाइपर रोवर मिशन रद्द किया है? सही आंसर रहेगा नासा ने, यानी कि C is the right answer. Question number thirteen है, हाल ही में डॉक्टर एम एस विलियाथान का निधन हुआ है, वे कौन थे?
सही आंसर रहेगा चिकित्सक, यानी कि B is the right answer. Question number fourteen है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राजीव गांधी सिविल्स अभ्यस्तम योजना का शुभारंभ किया है? सही आंसर रहेगा दोस्तों तेलंगाना, यानी कि C is the right answer. Question number fifteen है, हाल ही में किस यूपीएससी के अध्यक्ष ने इस्तीफा दिया है, उनका नाम क्या है? पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों मनोज सोनी, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, हाल ही में पाई सन्निकटन दिवस कब मनाया जाता है? राइट आंसर रहेगा 22 जुलाई को, यानी कि B is the right answer. Question number seventeen है, हाल ही में सुल्तान इब्राहिम इस्कंदर का किस देश के सम्राट के रूप में राज्याभिषेक किया गया है? राइट आंसर रहेगा मलेशिया के, यानी कि C is the right answer. Question number eighteen है, हाल ही में किसके द्वारा लिखित पुस्तक power within the leadership legacy of Narendra Modi का विमोचन हुआ है? राइट आंसर रहेगा डॉक्टर आर बाल सुब्रमण्यम, यानी कि अट्ठारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, किस पड़ोसी देश में आरक्षण के खिलाफ हिंसा हुई जिसके चलते देशव्यापी कर्फ्यू और इंटरनेट बंद कर दिया गया? उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बांग्लादेश, यानी कि C is the right answer. Question number बीस है, पर्यावरण संरक्षण के लिए ग्रोस इन्वायरमेंट प्रोडक्ट इंडेक्स की शुरुआत करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों उत्तराखंड, यानी कि D is the right answer. अब ये तो थे बीस करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर। सब बात करते हैं आज के होमवर्क के बारे में। आज का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है, थॉमस मुल्ला ने अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल से संन्यास की घोषणा की, वह किस देश के लिए खेलते थे? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे और जो इसका सही उत्तर रहेगा दोस्तों वो मैं आपको कल की वीडियो में बता दूंगा।
आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, राज्य सरकार द्वारा लगाए जाने वाला कर है। पाँच सेकंड का समय मिलता है, फटाफट आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा दोस्तों, राज्य सरकार द्वारा लगाए जाने वाला कर है शराब शुल्क, यानी कि A is the right answer. प्यारे दोस्तों, कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था, हाल ही में डीएमआरसी ने किस देश के सहयोग से ई वेस्ट रिसाइकलिंग बॉक्स सुविधा का उद्घाटन किया है? तो राइट आंसर इज जापान, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर PDF ले सकते हैं। एक सौ सत्तर रुपये की PDF है जिसके अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिल जाएंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप डायरेक्टली, अ, PDF प्राप्त कर सकते हैं। पेमेंट बारकोड से करना चाहते हैं तो इसी नंबर पर मैसेज करके बारकोड भी ले सकते हैं, पेमेंट बारकोड से भी हो जाएगा। सेशन आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन रखना ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखें अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।